अम्रत वेले का समय, प्रभू मिलन का सुन्दर समय है, इसको अम्रत वेला इसलिए कहते हैं, क्योंकि इसमें हम अपने मन को सवेरे सवेरे ज्ञान अम्रत से भर लेते हैं, दूसरा इसका नाम ब्रह्म मुहुर्थ है, ये ऐसा मुहुर्थ है, ये ऐसा काल है जब हम ब्रह्म लोक में अपनी बुद्धी को परम पिता स्युवावा पर इस्थिर कर सकते हैं, वहाँ विचरन कर सकते हैं तीनों लोकों की सेर कर सकते हैं तो जो आत्माई अमरत्वेले को पूरा महत्व देते हैं बाबा उन पर प्रसंद रहता है और जो अमरत्वेले को संपोर्ण सुखदाई और अनंदकारी बना देते हैं उनके तो कहने ही क्या तो सबेरे उठकर बाबा को गुड मॉर्निंग करके और उसने हमें जो कुछ दिया, उन प्राप्तियों के लिए उसको सचे मन से, खुले मन से थैंक्स करें, आनंदित कर लें अपने मन को, खुशियों से भर लें, ओकराने स्वर, तुने आकर हमें जीवन दान दिया, आपको बहुत बहुत सुक्रिया, आपने आकर हमें ज्यान रतन प्रदान किये, सत ज्यान दिया, हमारी जनम जनम की सत की खोज समात कर दी, आपको बारम बार सुक्रिया, हे सार्व शक्तिवान परम सद्गुरु बनकर आप हमारे सहारे बन गए हमारी जीवन नईया के खिवया बन गए आपने हमें वर्दान दिये शक्तियों से हमारा स्रंगार किया आपको कोटी कोटी बार धन्यवाद हम आपको पाक कर बहुत सुखी हो गए इस तरहे बाबा को सवेरे सवेरे सुक्रिया करेंगे मन प्यार से भरपूर हो जाएगा और बाबा की समीपता का सुन्दर अनुभव होगा साथी साथ तीन बिंदियों की स्मर्ति दिलाए अपने को बाबा बिंदू स्वरूपति सुक्स्म मैं आत्मा अतिस सुक्स्म जोति स्वरूप और ये ड्रामा का ज्यान इतना सुन्दर बाबा ने दिया कि उसको स्मर्ण करके हम अपने चित को स्यांत कर देते हैं और थाज संकल्पों को बिंदू लगा देते हैं ये तीनों बिंदू रोज सवेरे हम स्वयम को इस मर्ण की में दिलाएं आत्मे की स्थिती में स्थित होने से भी हमारे सभी संकल्प स्यांत हो जाते हैं और शिर बाबा जमाहा जोति है जो सुक्स्मति सुक्स्म है उन पर अपनी बुद्धी को इस्थिर करने से मन पूरी तरह स्यांत होने लगता है तो रोज सबेरे स्वयम को इस्मर्ति दिलाएं इस्मर्ति स्वरूप होना स्रेश्ति स्थिती बनाने का सर्वत्तम उपाय है जो आत्में अपनी स्थिती को स्रेश नहीं बना पा रहे हैं वो इस्मर्ति स्वरूप बने अर्थात अपने को इस्मर्ति दिलाएं रोज सबेरे और उसका सरलतम तरीका है अपने पाँचों स्वरूपों की समर्ती स्वयम को दिलाना पाँच बार रोज सबेरे दिलाएं ये याद स्वयम को मैं चमकती हुई आत्मा मेरा देव स्वरूप भविस में मैं क्या बनने जा रही हूँ मेरा परंपुज्य स्वरूप मैं कितना परंपवित्र भगती में मेरी मोर्तियों के दर्शन करने से ही सब सुखी हो गए उनकी मनों कामने पूर्ण हो गई अब मैं स्रेश ब्राह्मन स्वमानों को याद करें पावा ने मुझे क्या बना दिया और अब बनना है मुझे फरिष्टा अपने फरिष्टे स्वरूप को देखें मैं चमकती हुई आत्मा प्रकाश के सरीर में विराजमान कमलासन पर हो ये पाँचो स्वरूपों की स्मर्ति हमारे चित्थ को रोज सवेरे स्यांत करेगी ज्ञान के बल से श्वमान के बल से भरपूर करेगी जितना हम stress समर्थी में रहते हैं उतना ही हममें समर्थी आती है तो आज सारा दिन इन पांचों स्वरुपों की समर्थी स्वयम को दिलाएंगे गंटे में एक बार एक मिनट के लिए और स्वयम को आनंद से भरपूर करेंगे तो आप सब को बहुत बहुत thanks, om shanti